मैं सनी गोस्वामी स्वागत करता हूं आपका pinnacle में। जैसा कि हम स्टडी के साथ साथ उन तमाम मुद्दों पर भी डिस्कस करते हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, लेकिन इनके बारे में हमें जानना भी जरूरी होता है, क्योंकि देश के अंदर या देश के बाहर क्या हो रहा है इस पर भी हमारी नज़र होनी चाहिए। तो इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे भारत और Nepal के रिलेशनशिप पर। अगर हम भारत और Nepal के रिलेशनशिप की बात करें तो काफ़ी लंबे समय से भारत और Nepal के अच्छे रिलेशनशिप रहे हैं, लेकिन china की इन्वॉल्वमेंट जब से यहाँ पर बढ़ी है Nepal में, तब से भारत विरोधी कई बयान हमें देखने को मिले हैं। दोस्तों, अभी ही Nepal के प्रधानमंत्री ने कुछ ऐसे बयान दिए जिससे भारतीय की भावनाओं को काफ़ी आहत पहुंचा है। तो इसी पर आज हम संपूर्ण डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें और जो लोग हमसे नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। अगर बात करें भारत के, के ऊपर Nepal के प्रधानमंत्री ने क्या बयान देते हुए कहा, तो Nepal के प्रधानमंत्री ने दावा किया कि भारत ने सांस्कृतिक अतिक्रमण के लिए नकली Ayodhya का निर्माण किया है और असली Ayodhya Nepal में स्थित है। तो दोस्तों, इनका कहना है कि भारत में जो स्थित है Ayodhya वह गलत है और जो भगवान श्री राम का जन्म हुआ है, जो असली Ayodhya है वह Nepal में स्थित है। और साथ ही इन्होंने कहा है कि भगवान राम भारतीय नहीं थे, वो एक नेपाली थे। और उन्होंने यह कहा कि भगवान श्री राम का जो जन्म हुआ वह Nepal के बीरगंज में हुआ था। तो दोस्तों, इससे काफ़ी कंट्रोवर्सी शुरू हो गई। भारत में तो इनके विरोध में कई चीज़ें शुरू हो चुकी है, लेकिन वहाँ Nepal में भी उनके, उनके विरोध में कई प्रोटेस्ट चालू हुए, चालू हुए, क्योंकि भारत और Nepal के जो नागरिक हैं उनके बीच में काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग मानी जाती है और काफ़ी अच्छे संबंध होते हैं। तो जो इनकी विपक्ष की जो पार्टियां हैं उनका भी उन, उन्होंने भी इसका विरोध किया और साथ में जो, अ, सं-, जो पार्टियां हैं जिनकी सरकार है अभी, उनके भी कुछ सदस्यों ने इनका काफ़ी विरोध किया। तो जो ओली हैं उनकी कुर्सी बचाने के लिए या जो china की फंडिंग है इसके चलते उन्होंने यह बयान दिया, जो कि काफ़ी गलत माना जाता है। अगर हम बात करें कि यह बीरगंज Nepal में कहाँ स्थित है, तो इसे हम मैप में देखने के लिए, अगर हम इसे मैप में देखें तो यह भारत और Nepal की सीमा पर ही सटा है। अगर इन बयानों का इन्होंने यह सारांश दिया कि ये जो नेपा-, अ, बीरगंज है यह भारत और Nepal के बीच में जब भगवान श्री राम का जन्म हुआ था या इनका विवाह हुआ था, तो क्या हुआ था कि इनका जो कनेक्टिविटी है Nepal और भारत के बीच में ये बिल्कुल भी नहीं थी। दोस्तों, इनका यह कहना है कि भारत और Nepal के बीच में उस टाइम, क्योंकि रामायण और महाभारत के पहले रामायण लिखी गई है या पहले की यह कहानी है, तो यहाँ पर यह कहना चाहते हैं कि भगवान श्री राम की Nepal के साथ कोई भी कनेक्टिविटी नहीं थी। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ है दोस्तों कि ये मानते हैं कि Nepal और भारत के बीच में कोई भी कनेक्टिविटी नहीं थी, लेकिन ये रामायण को मानते हैं और इनका कहना है कि श्रीलंका यहाँ गए थे। तो यहाँ पर काफ़ी हास्य भरी बात इन्होंने कही है, क्योंकि अगर हम श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका के बीच में तो समुद्र है, जब भगवान श्री राम श्रीलंका जा सकते हैं तो क्या अयोध्या के बीच में भगवान श्री राम की कनेक्टिविटी जो है वह नहीं हो सकती? तो इनका अब एक क्वेश्चन यहाँ पर यह निकलता है कि नेपाल क्यों ऐसे बयान जारी कर रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर बता दूं कि जब से हमारा china के साथ विवाद शुरू हुआ है तभी से नेपाल ने भी ऐसा एग्रेसिव मूड दिखाया है। दोस्तों कई न्यूज़ चैनल या अगर हम इंटरनेशनल न्यूज़पेपर की बात करें तो उनमें काफ़ी सारे आर्टिकल हमें देखने को मिलते हैं कि china जो है वो नेपाल को फंडिंग करता है और वहीं पर क्योंकि जो ओपी शर्मा कोहली है उनकी कुर्सी जाने वाली थी और china ने यहाँ पर अपना इंटरफेयर करा नेपाल की पॉलिटिक्स में और उनकी कुर्सी को कुछ हद तक बचा लिया। दोस्तों इसी के चलते जो ओली शर्मा हैं वो काफ़ी विवादित बयान दे रहे हैं भारत के विरुद्ध और ताकि क्या हो कि भारत इस पर बयान दे और भारत और नेपाल के संबंध बिगड़े ताकि नेपाल जो है वो china के और करीब जा सके। शायद यही पॉलिसी इनकी रही होगी, इसीलिए क्योंकि अगर हम अभी तक के नेपाल और भारत के संबंध देखें तो काफ़ी अच्छे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर जो बाउंड्री है ये काफ़ी ओपन है भारत और नेपाल के बीच में, और यहाँ पर ओपन बाउंड्री है, कोई भी आ जा सकता है। और यहाँ तक कि भारत और नेपाल के जो नागरिक हैं उनके बीच तो विवाह जैसे कार्यक्रम, विवाह जैसी रस्में भी होती हैं कि यहाँ पर भी इनकी यहाँ पर भी कोई भी शादी कर सकता है, मतलब कि नेपाल और भारत में शादी विवाह जैसे रस्में भी की जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर china ने यह शुरू से ही उसका स्टैंड रहा है कि भारत के अगर किसी भी देश या भारत को घेरना है तो उसके जो पड़ोसी राज्य है उन्हें, पड़ोसी देश है उन्हें अपने तरफ मिला लिया जाए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना चाहिए, क्या हमें नेपाल के विरुद्ध कोई कार्रवाई करनी चाहिए या नेपाल को इस चीज़ों का जवाब देना चाहिए ताकि china और नेपाल को यह एहसास हो सके कि भारत सिर्फ सुनता नहीं है, काफ़ी कुछ कर सकता है और इसके अगेंस्ट हमें कुछ कहना चाहिए। क्योंकि भारत की अगर हम पॉलिसी की बात करें तो काफ़ी पोलाई पोलाइटली पॉलिसी रही है नेपाल के सामने, और यह इसी कारण, यही कारण है कि भारत नहीं चाहता कि नेपाल के साथ हमारे संबंध बिगड़े। लेकिन क्या हमें यहाँ पर नरमी बरतनी चाहिए, क्या नेपाल को कुछ ऐसे स्टेटमेंट देना चाहिए ताकि नेपाल को यह एहसास हो सके कि china तो दोगला है लेकिन भारत हमेशा से ही अच्छा एक दोस्त के रूप में रहा है, तो क्या हम china के लिए भारत को खो सकते हैं? तो आशा है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।